नमस्कार में हूँ आपके साथ शुवानी पांडे आप देख रहे हैं देश के नंबर वन न्यूज चैनल का नंबर वन शो कच्चा चिठा कच्चा चिठा में आज सबसे पहले बात उस रिपोर्ट की जिसमें यूकरेन युद्ध में अब तक का सबसे बड़ा नरसंहार हुआ है रूस के इस खौफ़नाख हमले को देखकर मारिका तक काफ गया है जब की जिलन्सकी ने साथ कहा है कि रूस पूरे यूकरेन को पूरी तरह से तबाह करने पर आमादा है खून डाले 100-500 फीट दूरगिरी लाशे लगभग 600 दिन की जंग के बाद भी पुतन के हमले यूकरेन को कबरिस्तान बनाते जा रही है भले ही यूकरेन लाख दावे करे कि उसके ड्रोन अटैक ने क्राइमिया में रूस को तबाह करके रख दिया है लेकिन हकीकत में रूस ने 20 महीने की जंग में यूकरेन पर और भी भायानक और खौफनाख हमले कर दिये हैं दावा किया जा रहा है कि रूस ने इसकंदर मिसाइल से यूकरेन के खारकेव में प्रचंड मिसाइल हमला किया है एक के बाद एक कम से कम तीन मिसाइलों ने खारकेव के एक रहाई वाले इलाके को भस्म कर डाला है खारकेव में सबसी बड़ा खूखार खूणी हमला खारकेव, यूकरेन मारकेट, रोजा कैफे, रोजा खबरों के मताबिक 5 अक्टूबर को रूसी सेना ने 26 गुना तेज रफ्तार वाले इसकंदर मिसाइल से यूकरेन के खारकेव में हमला किया है खबरों के मताबिक रूस का इसकंदर मिसाइल से हमला खारकेव के रोजा गाओं में उस वक्त किया गया जब 60-70 लोग एक मारकेट में मौजूद थे इसके अलावा कई धरजन लोग कैफे में बैठे हुए थे इसकंदर मिसाइल ने पहले हुरोजा की मारकेट पर हमला किया फिर हुरोजा गाओं के कैफे पर हमला किया इसकंदर मिसाइल का ये हमला इतना तीखा और तेज था कि मौके पर मौजूद 90 फीजदी लोग जल कर राक हो गए जबकि आधा दरजन से ज़ादा लोग बूरी तरह से जख्मी है इसकंदर में साइल ने उड़ाया आधा शेह ज़रा देखिए खौफनाक और तबाही की तस्वीरों को देखिए जो खारकियों में रोजा गाओं की है आग के लप्ते, चारों तरब बिखरी लाशे, तबाह इमारते, चीख चीख कर कह रही है कि रोज की इसकंदर मिसाइल ने खारकियों के रोजा को पूरी तरह से तबाह और बरबाद कर दिया है खाने पीने की चीजे खरीद रहे लोगों पर जब 800 किलोग्राम की इसकंदर मिसाइल ने धमाका किया Zelensky और Biden को भी समझ में नहीं आ रहा कि रूज के खूखार मिसाइल हम लोगो कैसे रोके खून डाले 100, 500 फीट दूरगीरी लाशे लगभग 600 दिनों की जंग के बाद रूस ने उन इलाकों को भी जीतना शुरू कर दिया है जहां रूसी सेना की पकड़ काफी कमजोर मानी जा रही थी पिछले एक हफ़ते से योक्रेनी सेना दुनिया भर में हवा बना रही है कि 4 जून 2030 से शुरू हुआ योक्रेन का कांटर अटैक अब रूस पर बहुत तेज हो चुका है योक्रेन के टॉप कमांडर तो यहां तक दावा कर रहे हैं कि उन्होंनों इंट रूस की पहली रख्शापंक्ती को पूरी तरह से द्वसत कर दिया है और तूसरी और तीसरी रख्शापंक्ती पर योक्रेनी सेना भायानक हमले कर रही है लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि पिछले 48 घंटे में रूसी सेना ने ऐसा भीशन हमला किया है कि अब योक्रेन को पूर्वी योक्रेन के साथ साथ दक्षणी योक्रेन के भी खोने का खत्रा पैदा हो गया है हम आपको आगे बताएंगे कि रूसी सेना ने दक्षणी योक्रेन के किन-किन इलाकों में योक्रेनी सेना और उनके भातक हत्यारों के चीथडे उड़ाए हैं। पहले आप ये जान लीजे कि खारकियों में रूस के इसकंदर मिसाइल हमले में क्या-क्या तबाही हुई है। पूरी तरह से जान बूच कर किया गया आतंक वादी हमला करार दिया है। पूरी तरह से जान वादी हमला करार दिया है। योक्रेन का काउंटर अटैक रूसी सेना के दाबूत में कील साबित होगी। खास तोर से दक्षन योक्रेन में जैलन्स की जीत के दाबी कर रहे हैं। जबकि योक्रेन के जंदल अलेक्सेंडर सेरस की दूसरी तरफ चेतावनी देते हुए कह रहे हैं कि रूस ने दक्षन योक्रेन के साथ साथ पूर्वी योक्रेन में भीशन हमले की जबरदस्त तयारी कर चुका है। ऐसे में योक्रेन के इन ताबों पर कैसे भरोसा किया जाए। कि 600 दिन में योक्रेन ने रूस के 2,82,000 से ज्यादा सैनिकों को मार डाला है। पूतिन का प्लान किया है। में फैले ओदेशा पर रूस का साथ कहना है कि इसके इलाके और शहर रूस के है। ओदेशा योक्रेन का तीसरा सबसे अधिक आबादी वाला शहर। यहाँ 2017 की जनगर्ना के अनुसार 9,93,120 लोग रहते हैं। ओदेशा नौसेना के लिहाँ से भी बेहद्यम शहर है। इसलिए पुतिन ने इशारा कर दिया है कि ओदेशा पर रूस कबजा करेगा। इधर रूस के रक्षा मंत्री सरगेई शोईगो के मताविक इस सवक्त दक्षनी योक्रेन का जपुरेसियाः इलाखा युधका केंदर बन चुका है। रक्षा मंत्री सरगेई शोईकू का दावा है कि दक्षिर में हारते योक्रेन ने मजबूरी में अपनी रिजर्ब ब्रिगट को जंग में उतारना शुरू कर दिया है। ये योक्रेन की वो रिजर्ब ब्रिगट है जिसके सैनिक पश्चिमी देशों से ट्रेनिंग लेकर में उत्रे हैं। शोईकू ने दावा किया कि जून में जवावी कार्रिवाई शुरू करने के बाद से योक्रेन के 90 हजार सैनिक मारे गए हैं। जबकि रूस के तो, टैंक और रोकेट आर्मी के प्रचंद हमले में उक्रेन के 96-100 से अधिक सैनिय उपकरन और हथियार तबा क्योंकि सर्दियों में रूस के सामने उक्रेनी सेना और कमजोर हो जाएगी। ऐसे में पुतिन ने इसकंदर में साइल से खार कियू के गाउं को तबा करके साफ संकेत दे दिया है। होटा गाउं हो या फिर बड़ा शहर, रूस की सेना के निशाने पर अब पूरा योक्रेन है।